अभी elon musk की कंपनी Starlink ने एक नई चीज अनाउंस करी। वो यू एस ए में टी मोबाइल कंपनी के साथ मिलके मोबाइल फोन के अंदर डायरेक्टली सैटेलाइट का कम्युनिकेशन देने वाले। मतलब कि अगर हम रूमर्स वगैरह की बात माने तो कुछ ऐसा हो सकता है कि अगर आप एक आईफोन लो और उसके अंदर अगर आप internet चलाना चाहो बिना किसी सिम कार्ड, बिना किसी नेटवर्क के, तो वो चीज पॉसिबल हो सकती है। कैसे? क्योंकि वो डायरेक्टली सैटेलाइट से कनेक्ट होगा, सैटेलाइट से internet की सर्विस प्रोवाइड की जाएगी और आप अपने मोबाइल फोन के अंदर इस चीज का मजा ले पाएंगे। देखने सुनने में चीज काफी जबरदस्त लगती है। ऑलरेडी इस टाइप का इंप्लीमेंटेशन कुछ जगह सैटेलाइट फोन्स वगैरह में ऑलरेडी हो चुका है और वही बात करें अपकमिंग आईफोन में शायद इस टाइप की कुछ चीज आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन मेन मुद्दे की बात यह कि यहां पे इस टाइप की टेक्नोलॉजीज आपको india में क्यों देखने को नहीं मिलती। देखो, बात की जाए तो Starlink जो है वो काफी एम्बिशियस प्रोजेक्ट था और वो एक ऐसा प्रोजेक्ट था कि किसी भी आदमी जो पूरी दुनिया में कहीं पर भी जाए वो वहां पे internet का यूज कर पाए। इसलिए उन्होंने लो ऑर्बिट के अंदर काफी सारे सैटेलाइट्स को यहां पे प्लेस कर दिया जिनके थ्रू वो डायरेक्टली सैटेलाइट से कनेक्ट करके internet ले सकता है। यानी कि अगर मैं Starlink का एक बेसिक फंडा बताऊं तो ये है कि घर के ऊपर एक डिश एंटीना लगाना है। जैसे आज के समय में जैसे टाटा स्काई आता है, डिश टीवी, airtel आता है, इन सब के डिश एंटीना ऊपर लगाते हैं ना और उससे टीवी के मजे लेते हैं। ठीक ठीक वैसी कंसेप्ट है कि आप अपनी छतरी घर के ऊपर लगाओ और आप एक मस्त हाई स्पीड internet का मजा ले लो। और देखा जाए तो इस कंसेप्ट पे Starlink ऑलरेडी नंबर वन है। Starlink देखा जाए तो ऑलरेडी उसके दो हज़ार से ज्यादा सैटेलाइट और दस हज़ार से ज्यादा कस्टमर्स हैं जो इस सर्विस का दुनिया भर में अलग अलग जगह मजा लेते रहते हैं। लेकिन बात की जाए तो india की कहानी क्या है। देखो, india में देखा तो Starlink की india सब्सिडरी बहुत ही जोर शोर से शुरू हुई थी। काफी सारे प्री ऑर्डर ले लिए थे, लगभग पांच हज़ार लोगों ने उस समय प्री ऑर्डर ले लिया था। और उस समय मैंने वीडियो बनाकर बताया था कि आपको प्री ऑर्डर क्यों नहीं लेना चाहिए। और ये एक रीजन बेसिक ये था कि उसके बाद गवर्नमेंट ऑफ india ने खुद ने बोला कि ये जो सर्विस india में प्रोवाइड कर रहे हैं इसके लिए उन्होंने यहाँ पे कोई भी लाइसेंस नहीं लिया। मतलब सिंपल सी बात ये कि india में अगर कोई भी company mobile phone, telephone network, internet वगैरह अगर यहाँ पे प्रोवाइड करेगी तो यहाँ पे कहीं ना कहीं लाइसेंस लेना पड़ता है गवर्नमेंट से। जैसे कि फाइव जी स्पेक्ट्रम ऑक्शन का कितना अच्छा एग्जांपल है, जहां पे जो फाइव जी रहता है उसकी वेव्स के लोग यहाँ पे लाइसेंस लेते हैं और जब किसी कंपनी को लाइसेंस मिल जाता है, गवर्नमेंट को पैसा देती है, उसके बाद उस चीज को वो यहाँ पे रोल आउट कर सकती है। क्योंकि at the end of the day ये बड़ी बड़ी कंपनियों को भी यहाँ पैसा बनाना है, ये कोई समाज सेवा करने बैठे नहीं है। और यही एक रीजन है कि इनके पास लाइसेंस नहीं था तो india में अपनी सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते, इसलिए कभी india में Starlink जो रहती है वो कभी एग्जीक्यूशन में हुई नहीं। इसके साथ ही बात करें जो india के कंट्री हेड थे मिस्टर संजय भार्गव, उन्होंने भी यहाँ पे कंपनी ज्वाइन करने के चार महीने के बाद यहाँ पे रिजाइन कर दिया। और अभी तक देखा जाए तो Starlink को लेके कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि india में आएगा कब आएगा, या फिर जो ऑक्शन होता है, लाइसेंस होता है, इसके लिए अप्लाई किया है कि नहीं किया। और वही बात करें यू एस ए में चीजें काफी तेजी से ग्रो कर रही हैं और वहां पे लोग अलग अलग कंपनी के साथ पार्टनरशिप करके अब एक नया सैटेलाइट नेटवर्क सेटअप करने वाले हैं जिसके अंदर मोबाइल फोन के लिए एक्सक्लूसिवली रहेगा, जहां पे टू मेगाबिट से लेकर फोर मेगाबिट तक की जो स्पीड्स होंगी वो किसी मोबाइल फोन में प्रोवाइड की जाएंगी, जो कि बिल्कुल ही हाई स्पीड नहीं होगी, लेकिन वॉइस मैसेजेस, टेक्स्ट के लिए, छोटे मोटे काम के लिए जो internet पे पड़ता है उस चीज को यहाँ पे यूज कर पाएंगे। काफी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, लेकिन बात यह कि ये चीज को अच्छे तरीके से india में इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। अब देखा जाए तो इनको शायद अप्लाई करना चाहिए था, उसके बाद ये चीज कर सकते थे। लेकिन बात यहां पर आती, क्या india में कभी भी हम इस टाइप का सैटेलाइट वाली चीज या starlink जैसा कुछ अच्छा ऑपरेशन हम यहाँ पे देख सकते हैं कि नहीं देख सकते हैं? वेल, ये चीज यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है क्योंकि हाल ही में बात की है तो jio ने एक पार्टनरशिप करी थी यहाँ पे एक लग्जमबर्ग बेस्ड कंपनी है टेलीकम्युनिकेशन की एस ई एस, जो कि यहाँ पे सैटेलाइट जो internet होता है वो प्रोवाइड करती है और उसके लिए उनके पास यहाँ पे जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो यहाँ पे अर्थ के अराउंड है और वहां से वो internet की सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं। और बात की जाए तो jio ने जो जॉइंट वेंचर होता है इसका नाम रखा है Jio space technology private limited. अब कहने का मतलब ये कि हो सकता है कि jio जो है वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन के मार्केट में उतरने वाली हो और हो सकता है कि वो अभी रिसर्च एंड डेवलपमेंट कर रहे हैं और फ्यूचर के अंदर आप लोगों को एक अच्छा internet जो रहता है मोबाइल फोन के अंदर वो यहाँ पे डायरेक्टली jio की तरफ से देखने को मिल जाए, क्योंकि डेफिनेटली jio के अगर india में अगर इस टाइप की चीजें लाएगी तो उसके पास लाइसेंस वगैरह होगा, प्रॉपर परमिशन होगी और इस टाइप की चीजें वो यहाँ पे रोल आउट कर सकते हैं। और कॉन्सेप्ट काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अब हो सकता है शायद jio के कारण starlink को यहाँ पे परमिशन नहीं मिली हो और इसीलिए जो starlink है उसको यहाँ से india से टाटा बाय बाय करना पड़ा है। अगर starlink वाले अगर सही तरीके से यहाँ पे काम करते हो और प्रॉपर फॉलो करते चीजें तो शायद अच्छे तरीके से चीज हमें देखने को मिलती है। लेकिन अभी के तौर पे starlink बहुत ही दूर का कॉन्सेप्ट लगता है india के अंदर। मेरे को लगता है कि शायद jio या airtel भी है यहाँ पे, ये कुछ कंपनीज हैं, ये शायद अगर india में अगर इस टाइप की प्रोवाइड करे सर्विसेज तो भी काफी अच्छा होगा। लेकिन एक बात है कि सैटेलाइट internet के बारे में आप कभी मत सोचना कि आपको एक हाई स्पीड internet मिलेगा। आपको कुछ हद तक एक अच्छा internet यहाँ पे देखने को मिल सकता है, लेकिन बिल्कुल ही अल्ट्रा हाई लेवल का जो internet है ना वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। मतलब कि दस एम बी बीस एम बी पी एस की स्पीड अचीव कर सकते हैं। starlink खुद मोबाइल फोन में टू मेगाबिट से फोर मेगाबिट्स की स्पीड प्रॉमिस कर रहा है। अब जितनी स्पीड प्रॉमिस की जाती है उसमें से आती कितनी है यह आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से मालूम है। लेकिन फिलहाल के तौर पे ये कहानी होती है यहाँ पे starlink की। अब इसलिए starlink जो है वो लगातार india में फेल हो रहा है। अब देखना कि फ्यूचर के अंदर starlink अपनी अलग जगह बना पाता है या नहीं बना पाता, ये एक देखने वाली बात होगी। बाय the way आप लोग यहाँ पे कमेंट में क्यों नहीं बताते कि यहाँ पे आप लोग अगर starlink आएगा तो उसे आप लेंगे, या फिर जैसे jio airtel अगर अपना सैटेलाइट वाला internet लाते हैं आप उसके ऊपर जाना पसंद करेंगे। आपका जो भी आंसर नीचे कमेंट में बताना मत भूलना। तो वीडियो बस इतना ही। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.